राम राम। अगर अभी मैं आपसे कहूँ कि Google का एकाधिकार खत्म होने वाला है तो आप शायद ही यकीन करें। आपको लगेगा कि मैं ये क्या कह रहा हूँ, कोई किसी बात का कोई तुक होता है या यूँ ही मन में आया और बोल दिया। लेकिन दुनिया भर में Google के एकाधिकार को चुनौती दी जा रही है। Google के मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम को चुनौती दी जा रही है। Google ने monopoly की वजह से जो अपनी एक दुनिया बना रखी है, जिसको टाइम्स ऑफ इंडिया अपने एडिटोरियल में लिखता है वॉल्ड गार्डन बिजनेस मॉडल, यानी एक ऐसा कारोबारी मॉडल जो दीवारों के बीच में छिपा हुआ है, कुछ पता नहीं। दुनिया में कोई भी बड़े से बड़ा एक्सपर्ट वो पक्के तौर पर नहीं बता पाता कि आखिर Google किस तरह से कमाई करता है। इसीलिए Google पर न्यूज के कंटेंट हो या दूसरे कंटेंट हो, उनसे कमाई कितनी होगी, उसका हिस्सा Google उनको देगा या नहीं देगा, देगा तो किस अनुपात में देगा, यह भी तय नहीं हो पाता। यहाँ तक कि Google के मोबाइल एंड्रॉइड सिस्टम वाला जो मसला है, उसमें तो Google का एकाधिकार ऐसा है कि वो कहता है भाई ये ऐप लाएँगे, ये ऐप नहीं लाएँगे। तो ये जो एंड्रॉइड का ओएस सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, या जो Google की जो monopoly है, ये monopoly डिजिटल वर्ल्ड में अब इसको चुनौती मिल रही है। लोग इस पर सवाल खड़ा कर रहे हैं। दुनिया के अलग-अलग देशों में इस पर प्रश्न खड़े हुए। ऑस्ट्रेलिया ने बाकायदा इसके लिए एक कानून बनाया है। वहाँ के जो न्यूज वेबसाइट्स हैं, जो न्यूज से जुड़े हुए लोग हैं, वो कह रहे हैं हमारा कंटेंट है तो हमको भी पैसे दो। बाकायदा दूसरे देशों की संसद ने कानून पारित किया है। साउथ कोरिया की पार्लियामेंट ने 2021 में एक बिल पास किया। क्या बिल था? Imposing curbs on proprietary billing system of Google and Apple. सिर्फ Google की monopoly कोई चैलेंज नहीं है, उन सभी अमेरिकन कंपनियों की monopoly एकाधिकार को चुनौती मिल रही है जो विशेषज्ञता, अर्ली मूवर एडवांटेज, इन सब की वजह से बहुत आगे थी। देखिए, Google का एंड्रॉइड है और एप्पल का अपना आईओएस है।
अब आपने एक खबर और सुनी होगी, अभी कुछ दिन पहले ही शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और आईटी मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव, उन्होंने आईआईटी मद्रास के निदेशक के साथ बातचीत की और जो बातचीत की मोबाइल से, वो भार ओएस, भार भारत का भार, ओएस यानी ऑपरेटिंग सिस्टम, तो भारतीय ऑपरेटिंग सिस्टम जो मोबाइल में काम आएगा और इसमें वही सब है जो गूगल छिपाना चाह रहा है। यहां कोई बुके नहीं लेने की जरूरत है, जो ऐप चाहिए वो लीजिए, जो ऐप नहीं चाहिए वो मत लीजिए। कोई भी ऐप शामिल हो सकता है, कोई भी ऐप निकल सकता है। अब जो भारत की सर्वोच्च न्यायालय है उसके निर्णय के बाद गूगल ने धीरे-धीरे अपने बिजनेस मॉडल में भारत में परिवर्तन करना शुरू किया है। भारत दुनिया का बहुत बड़ा बाजार है, फिर वो गूगल हो या एप्पल हो, और इसीलिए जो गूगल का प्ले स्टोर है उसमें भी बहुत से बदलाव आ रहे हैं। उन बदलावों के आधार पर अब डिजिटल वर्ल्ड, डिजिटल इकोनॉमी ये बदलने जा रही है। हालांकि ये एक दो दिन का मसला नहीं है, ऐसा नहीं कि आज शुरू हुआ कल हो जाएगा, इसमें समय लगेगा। लेकिन इतना तो तय है कि गूगल को एकाधिकार को जो चुनौती मिली है, जो यूरोपीय यूनियंस ने एक नया बिल लाया है, जो डिजिटल मार्केट्स एक्ट वहां का है, क्या कहता है वो? Which will prevent gatekeepers from engaging in anti-competitive behavior. इसलिए एंड्रॉयड, एंड्रॉयड ओएस के लिए बहुत आसान नहीं होगा ये। 3 बिलियन स्मार्टफोन्स में एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम चलता है, 300 करोड़, समझिए आप। और इसीलिए ये जो एकाधिकार खत्म करने की बात है, उसके पीछे वजह ये कि डिजिटल वर्ल्ड बदल रहा है, डिजिटल वर्ल्ड की वजह से बहुत सी चीजें जुड़ी हुई हैं और उसमें किसी एक कंपनी या एक तरह से कुछ कंपनियां जो काम करती हैं उनका एकाधिकार कैसे रह सकता है। और अब ये चुनौती बड़ी होती जा रही है। जो भारत के जो स्टार्टअप्स हैं अब वो दुनिया में आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन अंत में स्टार्टअप को पूरी तरह से जैसे ही ऐप बनाएंगे तो जाना है गूगल के प्ले स्टोर पे, एप्पल के प्ले स्टोर पे। वो स्टार्टअप्स कह रहे हैं कि Google employing delaying tactics and exploiting loopholes, ये स्टार्टअप्स कह रहे हैं। वो कह रहे हैं the company is using the same playbook it employed in Europe and South Korea, यानी दक्षिण कोरिया और यूरोप में जो वो कर रही है वही है। गूगल के ऊपर जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, 1337 करोड़ का एंटी कंपिटिटिव प्रैक्टिसेस के लिए पेनाल्टी भी लगा चुकी है, जुर्माना लगा चुकी है। और इसीलिए ये जो गूगल के एकाधिकार को खत्म करने वाली खबर है, सुप्रीम कोर्ट ने 26 जनवरी की डेडलाइन दी थी, इसीलिए अब वो ठीक कर रहे हैं।
सर्वोच्च न्यायालय ने बाकायदा इस पर कहा कि इस पर रिलीफ नहीं मिल सकती है। तो ये एक जो डिजिटल वर्ल्ड है, जो दुनिया में जो लोग चाहते हैं कि ओपन हो, बहुत से नए प्लेयर्स आए, बहुत सी नई चीजें हों, और इनोवेशन की दुनिया में अगर सिर्फ दो कंपनियां सब कुछ करेंगी तो यकीन मानिए भला कैसे हो सकता है। दुनिया का भला होना है तो दुनिया में कंपटीशन होना पड़ेगा, एकाधिकार नहीं चल सकता, monopoly से इनोवेशन नहीं आता है। उम्मीद हम करते हैं कि Google का, एप्पल का या ऐसी किसी भी कंपनी का एकाधिकार खत्म होगा, कंपटीशन से नए नए अवसर आएंगे और डिजिटल वर्ल्ड, डिजिटल इकोनॉमी और बेहतर होगी। धन्यवाद।